हलो बच्चों वेलकम टू प्यारस्ट फ्यूचर केडमी हम लोग बात कर रहे थे क्लास 12 के सेप्टर नमर 9 कीरण प्रकास की एब प्रकासी की अंतर के भारे में आप लोग जानते हैं कि पांच लेक्चर इसके हो चुके थे और कल हम लोग के चकर में ये क्लास नहीं हो पाई कोई बात नहीं है आज हम लोग इस सीज को आगे बढ़ाते हैं और लेंस से छूटा हुआ एक टॉपिक था हमारे पास पतले लेंसों का सयोजन तो आज ही क्लास म दो या दो से अधिक पतले लेंस लिए जाए ठीक है और उनको एक दूसरे से सयोजित करके एक साथ जोड़ के रख दिया जाए तो हमको देखना है कि इसका क्या प्रभाव पड़ेगा अर्थाथ इन दोनों पतले लेंसों को जोड़ने के बाद सयोगत लेंस की फोकस दूर केवल उत्तल लेंस का सयोजित करना लें में होगया है मुख्य अक्ष ठीक हैर यहाँ अगर कोई वस्तु रख दी है मालजे इस मुख्य अक्षपर यह हमने बिंदु वस्तु रख दिया तो देखना है कि इसका image कहां पर बनेगा और ये जो lens है इसको बोल दीजे lens number 1 इसको बोले lens 2 इसकी focus दोरी F1 और इसकी focus दोरी F2 ठीक है अब इस बिंद वस्तु से एक प्रकास किरण लेके जाएंगे पहले lens पर तो आप जानते है कि ये उत्तर lens है अभिसारी प्रकृति होती ह इसकी ये किरणों को मोडने का काम करता है तो ये अपने उपर आपतित इस प्रकास की किरण को मोड़ देगा और जब ये मोड़ देगा तो ये प्रकास किरण आगे की और बढ़ेगी आगे आप देख रहे हैं कि एक और यहां पर lens रखा हुआ है तो जब ये वाला अगर द यह लेंस एल्टू अनुपस्थित होता तो लेंस एलवन से इस वस्तू का प्रतिवियम यहाँ पर बनता आई बन लेकिन लेंस एल्टू उपस्थित है और अगर यह उपस्थित है तो यह अपने उपर आने वाले इस प्रकास की किर्णों को सीधे तो नहीं जाने देगा हना यह अभिसारी प्रक्रिति का लेंस है तो यह किर्णों को मोड़ेगा ही मोड़ेगा तो यह लेंस एल्टू ने क्या किया कि यह अपने उपर यह पहले लेंस से जो अपवर्तित हो कि किर्ण जा रहे थी और लेंस एल्टू पर जाके पड़ी है उनको यह फिर से मोड़ेगा और इनको मोड़ के यहाँ पर पहुचा देता, और यहाँ पर हम करते हैं, क्या बन गया है, यह प्रतिविम बन गया है, ठीक है, अर्थात, यह जो I1 है, यह पहले लिंस के लिए प्रतिविम है, और जो O है, यह इसके लिए वस्तु है, लेकिन लिंस L2 की बात करें, तो उसके लिए ये आईवन वस्तु है और इसके लिए जो प्रतिवीम है वो क्या है वो आई है ठीक है लेकिन आईवन जो इसके लिए वस्तु का काम कर रही है तो वो सच्वें यहां पर तो एक्जिस्ट नहीं कर रही ऐसा तो हुआ ही नहीं कि प्रकास किरण यहां पर गई लेकिन ऐस लेकिन वो यहां नहीं बन के यहां बना है इस छीजंब यहां से खिसका दिया ठीक है इसलिए कहते हैं कि लेंगे आईवन जो है इन वासी वश्तु का कारेश वस्तु तो यहां पर रखा हुआ ठीक है तो पहले breathing के लिए ये वस्तु हो गई ये प्रतिविम हो गया दूसरे लेंस के लिए ये आभासी वस्तु हो गई और ये प्रतिविम हो गया ठीक है वस्तु की दूरी को आप जानते हैं U से प्रतर्षित करते हैं तो यह इसको ले लिजे इसके मीट से ले रहे हैं मद से यू और ये प्रतिम की दूरी को बोले रहे हैं V ठीक है तो ऐसे केस में जो फार्मूला निकलके आता है संयूक्त लिंस के लिए उस तरीके से आता है 1 upon f is equal to 1 upon f1 plus 1 upon f2 ये हो गया संयूप्त लिंस की फोकस दूरी और दोनों लिंसों की अलग-अलग फोकस दूरी इन सब की बीच का संबन कि 1 upon capital F पराबर 1 upon f1 plus 1 upon f2 जहां पर f1 क्या है पहले लिंस की फोकस दूरी f2 है दूसरे लिंस की फोकस दूरी और जो capital F है वो है संयूप्त लिंस की फोकस दूरी यानि ये जो capital F है वो इन दोनों का तुल ले कह सकते हैं तुल ले लेंस की छमता को प्रदर्सित करेगा और यह वन अपान एफ वन लिखा तो इसका मतलब यह पहले लेंस की छमता को प्रदर्सित करेगा इसी तरीके से यह दूसरे लेंस की छमता को प्रदर्सित करेगा तो इस फार्मूले के आधार पर हमें इस वाले फार्मूले में modification करें तो आप इसको क्या लिख सकते हैं इसको लिख सकते हैं capital ये सोरी P capital P बराबर P1 प्लस P2 है ना अच्छा यहाँ पर एक चीज और ध्यान रखिए कि यह जरूरी नहीं कि दो ही लेंसों का सयोजन हो दो से ज्यादा लेंसों का सयोजन हो सकता है दो से ज्यादा लेंसों का सयोजन हो सकता है इसका मतलब आप इसी चीज को इसी पैटर्न में और आगे बढ़ा सकते हैं ऐसे ही आप इस चीज को भी आगे इसी को ऐसे आगे बढ़ा सकते हैं ठीक है तो P बराबर P1 प्लस P2 प्लस जोड़ते जाना है आपको आगर आप चाहते संयुक्त लेंस की छमता पता करें तो सभी लेंसों की छमताओं को जोड़ते जाएं सभी अगर उत्तल लेंस होंगे तो उनकी सब की छमताओं का मान प्लस में आएगा तो सब जोड़ जाएगा अगर इसमें एक उत्तल है एक उतल है तो उतल का प्लस हो जाएगा आउतल का म जिखान रखना है यह लेंज की छमता इस प्रकार से पीवर और प्लस पीटू प्लस संती डाट कर इस टाइप का होता है लेकिन जो आवर्धन होता है वो दोनों लेंजों की अलग-अलग आवर्धन के योगफल नहीं बलकि गुडण फल के बराबर होता है था ताप यह लिख लेंसों के सयोजन में इतना ही आप याद रखेंगे अब इसका डेरिवेशन तो है अभी डेरिवेशन आपको करा नहीं रहें तो जब डेरिवेशन कराएंगे तो इसके बारे में हम डिस्कुस करेंगे कैसे यह फार्मूला आता है ठीक है यह काफी इंपोर्टन सब्सक्राइब से लिए तो यह थो गया पतने लिंसों का सयोजन तो अब अब बात करते हैं जो कि आजका हमारा टार्गेट था डाइट इस परीजम चलिए तो सबसे बहुत कर लेटें प्रिजम की डिफिनिशन की तो प्रिजम का डिफिनिशन है कि किसी कौन पर ढुन जु आप ध्यान से करिद्व आप इसको देखेंगे तो इसमें ये जो सामने वाला भाग दिखरा है PRISMA का यह एक त्रिभुच की तरह दिख रहा है ठीक है? और यह जो दोनों सत्ह हैं जिनके बीच घिरा हुआ यह पारधर्स्ति माध्यम है इसका जो फरंट वाला पोर्चन है जो त्रिभुच की तरह दिख रहा है हम लोग क्या करते हैं कि कॉपी में इसी तरह से जो है प्रिज्म की आकृती बनाते हैं यह है प्रिज्म की आकृती ठीक है लेकिन ध्यान रखना है कि प्रिज्म ऐसा होता है थ्री डाइमेंशनल त्री बीमी आकृती होती है यह यह त्री बीमी आकृती होती है प्रिज्म की लेकिन हम उसका केवल एक फ्रंट पोर्शन लेते हैं जो इस वाली सत्ह और इसके पीछे वाली सत्ह के बिलकुल लंबवत है इन दोनों सत्हों को बोलते हैं अपवर्तक प्रिस्ट और ये जो दोनों भोजाएं हैं ये इसी अपवर्तक प्रिस्ट को ही प्रदर्सित कर रहे हैं ठीक है क्योंक प्रिज्म का मुख्य परिछेद जिस पर ये प्रिज्म टिका हुआ है इसको बोलेंगे प्रिज्म का आधहार ठीक है ये प्रिज्म का आधहार है और ये जो दोनों सतह दिख रहे हैं जैसे इस पर से प्रकास किरण जाती है और इसमें से प्रकास किरण निकलती है और दोनों क प्रिज्म के अपवर तक प्रिष्ट हो गए इसकी अलामा सीर्स पर यहां पर जो कोण बनता है इस कोण को हमें A से प्रदर्शित करेंगे हमेशा और जो कोण A है उसको क्या बोलते हैं तो कोण A को बोलते हैं प्रिज्म कोण ठीक है प्रिज्म कोण चलिए और इसको बोल को बोलेंगे प्रिज्म तो इतनी चीजें आपको याद रखनी है अगर कोई आप से पूछता कि बदरी में कितने फलक होते हैं कितने सतह होते हैं तो आप यहां से देखेंगे तो आपको लगएगा एक, दो, और ती लेकिन ध्यान रखिए कि ये प्रिज्म की ओरिजिनल जो फिगर होता है ये वो नहीं है प्रिज्म इस तरीके का होता है ये तो हमने पढ़ने के लिए स्टडी करने के लिए कि किस तरीके से प्रिज्म से प्रकास का पूरतन होता है हमने ये चितर बनाया है आसानी के लिए लेकिन प्रिज्म ऐसा होता जो कि एक त्रिवी मिया करती है और इसमें आप ध्यान से देखेंगे तो आपको एक ये सतह दिख रहा है, एक इसके ज़स्ट पीछे, एक ये सामने और एक दम ये पीछे, और एक नीचे की तर्फ प्रिजम में कुल 5 सतह होते हैं, या 5 फलक होते हैं। स्वेसी पारदर्स्टी माध्यम में जाती है तो इसका अपव़दन होता है तो इसका अप contraction हो जाएगा तो अभी तो यह होगया प्रिजमा ना कि आकाकरी canyon को हम उसको क्या बोलें गेफ प्रिजम impress प्रकास चर्मक अप्त तो उसका अधार पर होता है तो चलिए दिखते हैं तो यह मैंने एक प्रिज्म का जो है बड़ा चित्र बना दिया है और इस चित्र की मदद से हम समझेंगे कि प्रिज्म से प्रकास का अपवर्तन किस प्रकास से होता है ठीक है इसमें मैंने आपको बता दिया है यह सीर्स पर जो कोण बनता है इसको प्रिज खहुंत च्छों घ है इसको प्रिज्म का आधार बोलेंगे और इन दोनों सतहुं को बोलेंगे अपवर्थक प्रिस्ट या प्वर्थक सतह ठीक, अब देखें, अगर इस प्रिज्म के अपवर् तक स्थ ab जो है, अप Veater a becoming पर कोई प्रकास की किरन आपतित करें इस प्रकार से ये कोई आपतीत प्रकास की किरण है ठीक है सबका नाम भी लिखते चलेंगे ये आपतीत किरण है आपतीत किरण बोलेंगे इसको ठीक है कोई भी किरण जो प्रिज्म पर लेंस पर दरपन पर आके गिरती है उसको आपतीत किरण ही बोलते तो ये एक आपतीत किरण है जो इस प्रिज्म के सतह AB पर आके गिर रही है और इसको नाम रख देते हैं P और इसको नाम रख देते हैं इस बिंदु को Q ठीके? तो PQ एक आपतीत किरण है जो इस प्रिज्म के अपवर्तक सतह AB पर आके बिंदु Q पर आपतीत होती है तो आप जानते हैं कि जब प्रकास किरण एक पारदर्सी माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो वो अपने मार्ग से बिचलित होती है अब ये प्रकास किरण वायू से काच में जा रही है तो ये भी बिचलित होगी तो अब ये important है कि ये प्रकास किरंड विचरीत हो कि धर जाएगी तoh याद करलीजे आप, फिर से मैं बता रहा हूँ कि जब प्रकास किरंड वीरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो वह अभीलम की ओर झुक जाती है और जब प्रकास किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो अभिलम से दूर हट जाती है तो यहां का केस यह है कि प्रकास किरण विरल से सघन में जा रही है तो अभिलम से अभिलम की ओर जुक जाएगी तो सबसे पहले तो हम इस बिंदू Q पर आप तन बिंदू Q Q पर एक अभिलम बना ले सतह एबी पर ठीक है और वो अभिलम बना लेंगे तो हमको पता चल जाएगा प्रकास किरण को किस तरफ मोड़ना है ठीक है तो यहां पर जो अभिलम बनाएंगे वह अभिलम देखिए इस बिंदु Q पर अभिलम बनाना सतह से नभ्याश का बनाते यह ठीक है यह हो गया अभिलम यानि कि नॉर्मल इसको बोल दीजे एन वन नॉर्मल नंबर वन अब आप देखिए कि यह प्रकास किरण यह जो है इस प्रकास किरण को इस प्रकार से आगे बढ़ना था लेकिन चुकि यह विरल से सघन में जा रहे है तो यह इस अभिलम की अभिलम की जूख जाएगी तो यह यहां से ऐसे जाती थीक है जुक के यह अभिलम की ओर जुकते एससे आगे सीधे जाती ही ऐब देखिए इसको अपने P q नाम दिया था तो इसको नाम देते हैं कर दू आर और यह जो किरण दिख रही है खिए खिए टीक यह पिक identific की लट हमने बोला और qr को क्या बोलेंगे तो qr को बोल सकते हैं अपवर्तित किरन ठीक है आपतित किरन और अपवर्तित किरन इसके बाद अब फिर से देख रहे हैं कि प्रकास किरन आप दुबारा ये सघन से बिरल में जा रही है तो सघन से बिरल में प्रकास किरन जाती है तो फिर फिर से इसका बी चलन होता है और प्रकास कीरह भीलम से दूर्ब जाती तो फिर से हम सथूर पर इस बिंदु q r से गुजरता हुआ एक अभिलम बनाएंगे गे और जब प्रकास के नीकल考 के निकलेगी तो वह भीलम से दूर्णस जाए गी सथ grad बिंदू को नाम दे देंगे बिंदू R ठीक है चलिए अब यह जो प्रकास की किरण यहां पर आगे निकलेगी बाहर तो यह प्रकास किरण आप जानते हैं कि सखन से विरल में जा रहे तो अभिलम से दूर हटेगी तो इसका रास्ता किस तरफ होना चाहिए था होना तो ऐसे चाहिए था लेकिन यह अभिलम से दूर हटे कि इसका मतलब इस तरफ यह ऐसे आगी बढ़ जाएगी ठीक है और इसको आप नाम देजिए एस तो पी क्यू आर एस यह जो प्रकास का यह हो गया प्रकास का पत हो गया इसमें से पी क्यू को बोलेंगे आपतित किरण क्यू आ इसको क्या बोलते हैं तो इसको बोलेंगे निर्गत किरण ठीक है यह निकल रही है बाहर निकल रही है तो इसको बोलेंगे निर्गत किरण ठीक है चलिए अब आप जानते हैं कि आपतित किरण और अभिलम की बीच का कोन जो होता है उसको बोलते हैं आपतन कोन इसको यह होता है तो आप गर आप यह मान लेते हैं प्रकास किरन बिंदू S से गई थी तो यह आपतीत किरन हो जाएगी और यहां पर जो कोड़ बनेगा वो आपतन कोड़ का लाएगा ठीक है लेकिन हमने यहां पर आपतन कोड़ को I1 नाम दे दिया है तो यहां पर हम I2 गोल देते और इसी तरीके से यहां पर आप वरतन कोड़ को क्या नाम दे देंगे R2 गोल देंगे तो इस प्रकार किसी भी प्रिजम से प्रकास का अपवरतन होता है और कुल मिला के आप देखेंगे कि किसी भी प्रिजम के उपर जो हमने प्रकास किरन को आपतित हम करते हैं वो प्रका कि प्रिज्म के आधार की ओर जोग जाती है ठीक है इस प्रकार से आप देख रहें कि दो दो बार इस यहाँ पर प्रकास का अपवरतन हुआ है ठीक चलिए अब कुछ यहाँ पर और एक टर्म आप समझ लेजे कि अगर आपतीत किरण है पी-क्यू और निर्गत किरण है आर ए और इस निर्गत किरण को पीछे बढ़ाएंगे तो आपतीत किरण और निर्गत किरण के बीच में यहां पर एक कोण बनेगा यहां पर ठीक है यह आपतीत किरण की दिशा हो गई और यह निर्गत किरण की दिशा हो गई और यह जो कोण बनता है इस कोण को डेल्टा से लिए अब इसके बाद आप जानते हैं कि परिजम जो है किसी एक पारदर्षी पदार्थ का बना हुआ है तो पारदर्षी माध्यम का अपना एक आप वॉर्तनांग होता है इसका भी अपना एक वी चिसका भी अपना का पवर्तनांग होगा तो उस अपवर्तनांग को अगर हम बोल दें एन है ना इस प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांग अगर एन हो तो यहां पर प्रिज्म के के नियम से जानते है n is equal to क्या होता है n equal to होता है साइन आई अपान साइन आर ठीक है अब यहां पर जो आई और आर है इसी के लिए आपको फार्मूला याद रखना है और यह फार्मूला कब आता है तो इसका भी केस आप याद रख लिए नियूनतम विचलन की इस्थिती में कि नियूनतम विचलन की इस्थिती में क्या मतलब है कि यहां पर जब विचलन कोड का मान कम से कम हो जब कम से कम यहां पर विचलन कोड होता है ऐसे केस में हम यह फार्मूला डिसक्स करने जा रहे है और यह कम से कम जब आता है तो एक खास बात होती है और उसका मैं भी आप C को हम R कहते हैं और I और R की जो वैलू आती है वो बिचलन कोण नियूनतम बिचलन कोण और प्रिज्म कोड से कैसे संबंदी थे तो I के लिए फार्मूला निकल के आता है आई बराबर A प्लस डेल M अपान टू और R के लिए निकल के आता है आर बराबर किया A अपान टू ठीक है तो I और R का मान आप याद रखिए ये भी अपने आप में एक फार्मूले हैं कई बार ऐसा होता है कि प्रिज्म कोड का मान दिया जाता है और आपसे अपोर्तन कोड का मान पूछ लिया जाता है या प्रिज्म कोड और नियूनतम बिचल प्रिज्म कोड कोड के बीच में एक संबन बताता है ठीक है यह एक important formula है और इसका derivation भी आपके syllabus में है अब यहाँ पर सवाल यही आता है आपके दिमाग में आ रहा होगा कि यह नियूनतम बिचलन कोड क्या है बिचलन कोड तो आपने देख लिया कि आपतित किरण और निर्गत किरण के बीच के कोड को बिचलन कोड करते हैं लेकिन नि नियूनतम बिचलन कोड का मतलब है कि एक ऐसा आप देखे हुआ क्या कि एक experiment किया गया और इस प्रिज्म के ओपर अलग-अलग कोड पर प्रकास किरण को आपतित किया गया यह ना आपतन कोड का मान बार-बार बदला गया तो फिर उसके आधार पर बिचलन कोड का मान मैं उसके बाद आपांऊसिक्तित आनंट बढ़ा रहा था यह था एक एसी स्थृति कर्षा ओधिदर कंवान एकड़ कि म कम से कम होगया है अगर आप अभा रहा है सोला सभी तो वो जो नियुनतम मोला जो केस आपको मिला था पिचलन कोड का उसी कोड को बोलते हैं New- penis कोड और इसका मैं आपको ग्राफ दिखा देता हूं यहां पर देखें囡 है ग्राफ मिला कैसे को इस तरीके का ग्राफ था कि आप तन कोड यह opportunity गचrån कोड है एकसिस्ट पर आई और यहां पर है विचलन कोड यह कि डेल्टा ठीक है तो अलग-अलग आपतन पर प्रकास ग्रिणों को आप किया है और फिर उसका विचलन कोड गया किया गया तो देखा यह गया ऑफ्तन कोड का मान भले ही बढ़ाते हैं लेकि इसके लिए जो ग्राफ की मिला वह कुछ तरीके का ग्राफ था ऐसे अर्ण यह क्रम देखें क्या बता रहा है इस बिंदु से यह जो बिंदु है इसके पहले अगर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इस डारेक्शन में जाने पर यानि आपतन कोड का मान बढ़ाने पर यह ग्राफ नीचे जा रहा है यानि बिचलन कोड का मान कम हो रहा है लेकिन इस बिंदु के बाद आप ज़रा देखिए कौन के बाद बिचलन कोड का मान नहीं घठता है और इस बिचलन कोड की केस में कम से कम यह विचलन कोड का केसमें को कोण नहीं हो सकते जसमें आपको इस प्रिज्म में नियूंतम बिचलन कोण का केस देखने को मिलें एक ही वो ऐसा कोण होगा जिस केस में बिचलन कोण का मान नियूंतम होगा और उस नियूंतम कोण को हम बोलेंगे नियूंतम बिचलन कोण ठीक है और इसी नियूंतम बिचलन कौन की स्थिती में ऐसा रिलेशन होता और फिर इन सब को अगर आप इसमें रख देंगे तो आपको यह प्रिज्म का सोतर मिल जाएगा ठीक है तो अभी आपने क्या समझ लिया आपने देख लिया कि प्रिज्म से प्रकास का पॉर्टन किस प्रकार से होता है कौन-कौन से फा बात होंगे प्रिज्म से प्रकास का आपकोरतन कि प्रकार से होता है अपने मो不知道 करेंगे कि प्रकास का वण बिख्षेपऑ क्या है तो बात कर लेते हैं प्रिज्म से प्रकास का वण बिख्षेपऑ तो सबसे पहले हम लोग समझाएंगों कि घटना क्या होती है unserem है नहीं- gefallen इसाओं में जाना जब स्वेथ प्रकास की किरण को यह अगर आपने एक प्रिजम ले लिया है जब स्वेथ प्रकास की किरण को इस प्रिजम के ऊपर आपतित किया गया है ना स्वेथ प्रकास का मतलब क्या है ध्यान रखिया स्वेथ प्रकास का मतलब कि सूरी का प्रकास है न और सूरिका प्रकास जो है वो साथ तरह के रंगों का एक संयोजन होता है ठीक है तो स्वेध प्रकास का मतब सूरिका प्रकास या साथ रंगों का एक समोर लेकिन ये सभी के सभी रंग आपस में एक दूसरे से मिले हुए हैं और सातो के सातो रंग मिलकर सफेद हो जाते हैं तो जितने भी इसमें रंग मिले हैं अर्था सातो रंग वो यहां पर से बाहर निकलने के बाद अलग अलग दिशाओं में विच्छेपित हो तो अपवर्तन के बाद वह अपने अव्यवी रंगों में विभक्त हो जाता है इस घटना को प्रकास का वण बिक्षेपण कहते हैं डिस्पर्शन आफ लाइट कि जो प्रकास किरण आप प्रिजम के उपर डालेंगे वह जितने के रंगों का समू होगा जब इधर से बाहर प्रकास किरण निकलेगे तो सब अलग-अलग हो जाएंगे अब सब अलग-अलग दिसा में बिक्षेपित क्यों हुए इसका कारण बहुत जरूरी है जानना तो देखे पीछे मैंने आपको एक फार्मूला बताया था प्रिजम के लिए कि मैं जो सूत्र आपने देखा तो वो क्या सूत्र था तो प्रिजम सूत्र ये कहता था कि एंड़ वचल onu was also conspiracy में अपण टू उसके बाद डिवाइडर बाई सा-इन कोड का मन कोड और उस प्रेजम के अपवरतनांग पर arrest है लेकिन अगर इसी फार्मूले का एक केस जो पीछे छूट गया है उसको आप नोट कर लेंगे देखिए वहीं पर नोट कर लिजेगा साथ में ही पतले प्रिज्म के लिए अगर इसी फार्मूले को लिखें पतले प्रिज्म के लिए तो पतले प्रिज्म के लिए फार्मूला सॉल्व करने क के बाद किया जाता है याता है डेल्टा M is equal to N minus 1 into A यह फार्मूला आता है पतले प्रिज्म के नहीं है और इस फार्मूले से बहुत ही इसका अपना ये प्रिज्म कोण भी वही होगा और अगर सब कुछ सेम है तो सब के लिए बिचलन कोण का मान भी सेम होना चाहिए तो ध्यान रखिए आप कि इस प्रिज्म के पदार्त का जो अपवर्तनांक है वो इसके उपर पढ़ने वाली प्रकास के प्रकृति पर क्लास एक ही होता है टीचर एक ही होता है लेकिन उसमें जितने जिस तरीके के बच्चे होते हैं उसी तरीके से वो टीचर जो है परफार्म करता है अच्छे बच्चों के साथ अलग तरीके से बेभार होता है जो बच्चे बदमास है उनके साथ अलग तरीके से बेभार होता तो ये बिल्कुल वैसा ही कुछ समझ सकते हैं, ठीक है, अब देखिए, यहां पर होता है, कि इस में, जो सबसे नीचे color आता है, उसको आप आद रख लिएजए, सबसे नीचे आता है, बैगनी, और सबसे उपर कौन सा आता है, तो सबसे उपर आता है, लाल, ठीक है, यह इस तरीके से बिचलन होता है तो इस यह पता चलता है कि बैगनी के लिए के लिए बैगनी के लिए तो ग माय क्यूंत की जादा था और लाल में बिचलन कम हुआ इसका मतलब लाल में लाल के लिए इसका अपवर्तनांग भी कम था तो इसको आप इस तरीके से याद कर लिजे कि n v is greater than n r n v is greater than n r इस statement को अगर आप याद रखते हैं तो इससे आपको पता चलेगा कि यहाद कि बाकि लोग इसके मतलब बाकि पांच और ररंग बीच में आते हैं जिसको आपने किस तरीके से आद किया तो वह से आद करते हैं v ig syor विवग्योर के आधार पर आप इन साथों का नाम याद रख सकते हैं ठीके वाइलेट यानी की बैगनी, इंडिको यानी की जामुनी, ब्लू मतलब नीला, ग्रीन का मतलब हरा, यलो का मतलब पीला, ओरेंज का मतलब नारंगी और रेट का मतलब लाल ठीक है तो यह सातो कलर है, यह मैंने यह सिक्वेंस आपको बता दिया, बैगनी से लाल की उर ठीक है ये जो सातो रंग यहाँ पर होते हैं वो इस क्रम में होते हैं और जिसके लिए जैसा इस प्रिज्म का अपवरतनांग काम करता है उसी हिसाब से उनका बिचलन हो जाता है और सीधे सीधे आप देख रहे हैं एक दमानुकरमान पाती है तो जिनके लिए ज्यादा रंग देर्ध के लिए अलग अलग अपवरतनांग जो है प्रभावित होना ठीक है एन भी इस ग्रेटर देन एन आर से आप यह बात याद रख सकते हैं प्रिज्म के पदार्थ का अपवरतनांग यह आपतीत प्रकास का जो बिचलन है वो बिचलन इसके अपवरतनांग पर किस प्रकार से निर्भर करता है आप इस फार्मोले से इसको याद कर सकते हैं और इन सातों रंगों का जो सम्मू होगा उसको आप विव्योर से याद कर लेंगे ठीक है अब यहीं पर एक और बात 400 नैनो मीटर से लेकर 750 नैनो मीटर तक ठीक है अगर कोई आपसे पूछता है कि स्वेत प्रकास का स्पेक्टरम कहां से लेकर कहां तक होता तो आप बता सकते हैं 400 नैनो मीटर से 750 नैनो मीटर तक है ना और एक नैनो मीटर क्या होता है तो एक नैनो मीटर बराबर 10 के घात मा तो इस घटना को बोलते हैं प्रकास का वर्ण बीच्छे बड़ अब इसके बाद हम लोग बात करेंगे सुरी के प्रकास की वज़े से होने वाले प्रकृती में कुछ घटनाओं की बारे में तो चलिए देखते हैं इसको आप नोट कर लेजे आगे का टॉपिक देखते हैं तो सुरी के प्रकास की कारण होने वाले प्रकृती घटनाओं में सबसे पहले हम लोग बात करेंगे पर आके गिलती है तो उसके बाद उस प्रकास की किरण का जो है प्रकेड़न हो जाता है अर्थात वो चारों तरफ फैल जाती है ठीके यानि अगर यह हम कुछ धूल और धूए के कुछ छोटे-छोटे कण ले लिए जाए ले जो हमारे वायु मंदल वे उपस्थित होती है त तो इस पर जब प्रकास कीरण यहां से प्रकास कीरणे ऐसे जाती है तो इन कणों से टक्राने के बाद यह प्रकास कीरण यहां पर कुछ इस प्रकास से यहां पर बिखर जाती ठीके और कुछ मात्रा फिर आगे भी जाती इसी घटना को बोलते हैं प्रकास की प्रकास का प् तो यहां पर अधिकास मात्रा इसकी बिखर जाती है, इसी घटना को बोलते हैं प्रकास का प्रक्रिडन, ध्यान रखिए कि प्रकास के प्रक्रिडन की वज़े से ही हमको प्रक्रिती में कुछ बहुत ही सुन्दर घटनाएं देखने को मिलती, जैसे प्रकास के प्रक्रिडन की और सुर्य के बीच की दूरी सबसे ज़्यादा होती है और दूरी जब सबसे ज़्यादा होती है तो यहां से प्रकास क्रिणे आती है तो यहां पर रास्ते में इनका प्रक्रिणन ज़्यादा हो जाता है और इधर भी प्रक्रिणन ज़्यादा हो जाता है तो आप कहेंगे प् प्रकास का प्रक्रिडन किस रंग का ज्यादा होता है किस रंग का कम लाट रेले के अनुसार प्रकास की प्रक्रिडन की मात्रा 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 प्रक का प्रक्रिडन उतना कम हो यानि एक दूसरे के बिल्कुल वियूत कर्मान उपाती है ठीक है एकदम उल्टा रिलेशन है तो आपने देखा था ना विभ्ग्योर में जो अभी मैंने नाम बताया बैगनी से लेकर लाल तक विभ्ग्योर का यह जो पूरा सिक्वेंस होता है इस इसमें नीचे से ऊपर कि तatreps जब जाते हैं तो तरंधेर्ध का मान बढ़ता है इसका मतलब कि सबसे कम तरंधेर्ध बैगनी का है आपने देखा था 400 9.0 मेटर से स्टार्ट होता है और चीश्ट से जैगदेर्ध किसका होता है लाल का होता है जो की 750 पचास से जादा है तो इसका मतलग कि अगर बैगनी का तरंग दैर सबसे कम है तो इस फार्मुली के अंसार बैगनी का प्रक्रिडन सबसे ज्यादा होगा और लाल का तरंग दैर सबसे ज्यादा है तो उसका प्रक्रिडन सबसे कम होगा तो यही कारण होता है कि यहां से यह ज ठीक है जबकि लाल रंग का तरंग दैड सबसे ज़्यादा है तो इसलिए इसका सबसे कम प्रक्रिडन होता है और यही सबसे ज़्यादा मात्रा में हमारे पास यहां प्रित्वी पर पहुँच पाता है ठाथ तो सवेथ प्रकास में से अधिकांस रंगों का इतनी दूरी करने के beiden internation रंगों का र synchron यह रास्ते में प्रकिडन हो जाता है सबसे ज़्यादा मात्रा में सबसे च्शाइप में हमारे पास लाल प्रकास पुछता है इसलिए हमको सुर्ज सुभ और साम के समय लाल दिखाई दे चालता है ठीके जब आप दोपहर की अगर बात करें तो दोपहर में आप जानते हैं कि सुर्य और प्रित्वी की बीच की दूरी बहुत कम होती है और इतनी कम होती है कि लगभग सभी तरंगदैर्द की प्रकास करने प्रित्वी तक पहुच पाती हैं सातों रंग आते हैं और सातों रंग जब आत दिखाई दिखाई देता है लेकिन सुबह और साम के समय हमको लाल दिखाई देता है प्रकास के प्रक्रिडन की वज़से ठीक है इसी प्रकास के प्रक्रिडन की वज़से से रिलेटेड़ कुछ और भी घटना है जैसे आसमान का नीला दिखाई देना प्रत्वी पर से अगर ह और वही नील रंग यहां पर आसमान में भिख्रे हुए है जो हमको नीला-nीला आसमान दिखाई देता है ठीक है ध्यान रखना है कि आसमान का रंग नीला दिखाई देने के लिए जिम्मेदार है प्रकास का प्रकेडन और अगर आप पिर्थवी पर रह रहे हैं पिर्थवी कोई वायू मंदल नहीं है तो यहां पर कोई वायू मंदल नहीं है तो यहां पर प्रकास का प्रक्रिडन भी नहीं होगा और प्रकास का प्रक्रिडन नहीं होगा तो आस्मान आपको कैसा दिखाई दिखाई देता है तो यहां पर जो आस्मान है वो आपको काला दिखाई देत हुजान होता है ठ्यां रखना है कि चंद्रमा पर व्यniestकिनो canon hoने की व्यचा से वहां पर प्रकास का प्रक ब nggak नहीं होता इसलिए आसमान काला दिखाई दिता है जबकि प्रत्वी के चार ओर व्यों मंदल है और यहां पर धूल और धुएं के कड़ों की वज़ए से प्रकास का प्रकृडण होता है ज्यादा तर बैगनी और नीले रंगों का प्रकृडण होता है इसलिए हमको आसमान नीला दिखाई देता है ठीक है यह सवाल आप ध्यान रखेंगे तो प्रकास के प्रकृडण की वज़ए से यह घटना देखने को मिलती है एक और घटना हम लोग देखेंगे सूरी के प्रकास के कारण प्रकृति में जो अक्सर हम को देखने को मिलता है वो है इंद्रधनुस तो सूरी के के प्रकास के कारण होने वाले प्राकृति घटनाओं में लास्ट है ये इंद्रधनुस का बनना काफी इंपोर्टेंट है ये और काफी इंट्रेस्टिंग देखें सुर्य के प्रकास की वज़े से इंद्रधनुस का बनना ये घटना कब पॉसिबल है सबसे पहले ये जानना जरूरी है तो ध्यान रखे कि अगर मानिजे यह सुर्य है और यहां से प्रकास किरने जा रही है इस तरफ तो जो इंद्र धनुस आपको दिखाई देता है यह कब पॉसिबल है यह तभी पॉसिबल है जब यहां पर कोई आदमी खड़ा हो यहां पर और वो इस तरफ देख र रहा हो और यह इस विपरीत दिशा में देख रहा और इधर बारिस हो रही हो यानि जल्व की चोटी-चोटी बूंदे हो तो ऐसे में यहां पर इस आदमी को जो है यह यह पूरा सिक्वेल्स होता है इंद्र धनुस का यह यहां पर दिखाई देता है ठीक है यह केस आपको एक चाप बना होता है जिसको हम लोग इंद्र धनुस कहते तो वह साथ रंगों का वह चाप अर्थात इंद्र धनुस कैसे बनता है इसके लिए देखी हुआ कि क्या कि जब यह सूर्य का प्रकास चलता है और यह जल की बूंदों पर पहुंचता है तो इसका यहां पर इस ब सबसे ज़्यादा लिन टो जाती है और लाल सबसे कम लिती होता है तो सुरा का प्रकास जब जल्ड के बूंद पर वर्सा के बूंद मैं पीछे आपको बता चुका हूं पिछले लेक्षर्स में कि अगर आपतन कोड का मान करांतिक कोड से जादा हो जाएगा तो संपूड प्रकास वापस लौट आएगा इस घटना को पोड़ा अंतरिक परावर्तन करते हैं ठीक है तो यहां पर एक बार आप अपवर्तन हुआ फिर यहां पर एक पोड़ा अंतरिक परावर्तन फिर से यह प्रकास क्रिड़े यहां पर आई और इस बिंदू से फिर से थोड़ा सा बिचली थुई यानि फिर से अपवर्तन यहां पर हो गया और इस प्रकार से यह सिक्वेंस जो यहां पर नीचे बैगनी था उपर लाल तो एक बार अपवर्तन हुआ और एक बार आंतरीक परावर्तन या पूड़ा आंतरीक परावर्तन और इस प्रकार बने हुए इंद्रधनुस को क्या बोलेंगे प्राथमिक इंद्रधनुस जब भी ऐसा आपको दिखाई देता है यानि कि नीचे की तरफ लाल हो ऊपर की प्रकार बनने वाले इंद्रधनुस बोलते हैं प्राथमिक इंद्रधनुस लेकिन आगर यहां पर एक बार आंतरीक परावर्तन होने की कि बजाए दो-दो बार आंतरीक परावर्तन हो तो यह Personally एकदम उल्टा दिखाई देता है नीचे की तरफ होता है बैगनी और ऊपर की तरफ दिखाई देगा आपको लाल यानि कि सब 3нем नीचे जो रний डिखाई देगा जो चाप बनेगा वह बैगनी होगा जो सबसे उपर होगा वह लाल का होगा तो ऐसे इंद्रधनुस को बोलते हैं दितियक इंद्रधनुस ठीक है बस आपको एक यहां पर स्टेटमेंट रहाद रखना है कि प्रात्मिक इंद्रधनुस में दो बार अपवर्तन और एक बार आंतरीक परावर्तन ह होता है जबकि दितियक इंद्रधनुस में दो बार अपवर्तन और दो बार आंतरीक परावर्तन होता है ठीक है तो कुल मिला के आप कर सकते हैं यह तीन स्टेप में पूरा होता है और यह जो है यह चार स्टेप में पूरा होता है ठीक है तो इस प्रकार आप याद कर सकते ह इंद्रधरुस का बनना दोनों का नाम याद रख लिजे और दोनों में यह देख लिजे कि दोनों में यह जो रंगों का सिक्वेंस है वो जस्ट एक दम उल्टा है ठीक है तो यह बात हो गई प्राकृति घटनाओं के एक उधारण की तो आज की क्लास में इतना ही रखते हैं और अभी तक जितना भी हमने पढ़ लिया है इसमें हमने किरण प्रकासिकी को कम्प्लीट कर लिया है जितने भी लेक्चर आप तक पढ़े हुए हैं आज का लेक्चर यह मिला के आपने किरण प्रकासिकी को कम्प्लीट कर लिया है अब एक चीज और बसता है जो अगले ले अर्थात प्रकासि की अंत्र के साथ धन्यवाद